Good morning, welcome to our intellectual quality और लर्निंग प्लेटफॉर्म। तो हम अपने Daily current affairs series की ओर आगे बढ़ते हैं। उससे पहले कुछ मोटिवेशनल कोट्स के बारे में जानेंगे। यदि सफलता एक सुंदर पुष्प है तो विनम्रता उसकी सुगंध, इसलिए सफलता को पाने के लिए विनम्र रहना पड़ेगा, निरंतर प्रयास करते रहना होगा, सफलता एक दिन अवश्य मिलेगी। इसी के साथ हम अपने Daily current affairs series की ओर आगे बढ़ते हैं। उससे पहले आप सभी लोग टेलीग्राम ग्रुप पर जुड़ जाइएगा, यहाँ पे आपको सारे पीडीएफ प्रोवाइड होंगे हमारे यूट्यूब सेशंस के। तो चलिए 10 जून 2024 के सारे Current Affairs को डिटेल में कवर करेंगे, तो वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। क्वेश्चन नंबर वन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, हाल ही में Dilip Bose lifetime achievement award से किसे सम्मानित किया गया? तो राइट आंसर हो जाएगा नरसिंह। नरसिंह को हाल ही में सम्मानित किया गया Dilip Bose lifetime achievement award से। तो जानते हैं इसके डिटेल पॉइंट्स की ओर। अखिल भारतीय टेनिस संघ ने कोच नरसिंह को आजीवन उपलब्धि के लिए दिलीप बोस पुरस्कार देने की घोषणा की। इसके अलावा एआईटीए महासचिव अनिल धूपर ने महिला कोचों के लिए एक नया लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार की भी घोषणा की गई। साथ ही साथ पहला पुरस्कार उनसठ वर्षीय रोहिणी लोखंडे को प्रदान किया जाएगा, जो कम उम्र में कोचिंग लेने से पहले किरण बेदी, निरुपमा मांकड़, सुशांत दास और उदय कुमार के साथ राष्ट्रीय टीम की सदस्य भी रह चुकी थी। साथ ही साथ पैंसठ वर्षीय नरसिंह, जिन्होंने कई वर्षों तक कोच और शिक्षक के रूप में काम किया है, दिलीप बोस पुरस्कार के ग्यारहवें प्राप्तकर्ता होंगे और उनके सबसे बड़े भाई बलराम सिंह को 2011 में इस पुरस्कार के लिए भी चुना गया था। तो यहाँ पे इंटरेस्टिंग फैक्टर्स याद रखना होगा। ऑल इंडिया टेनिस एसोसिएशन के द्वारा हाल ही में अनाउंस किया गया Dilip Bose award for lifetime achievement tennis coach Narsingh को ये अवार्ड से सम्मानित किया जाएगा। तो ये सारे इंटरेस्टिंग फैक्टर्स याद रखने होंगे। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टू की ओर। हाल ही में प्रवाह सॉफ्टवेयर किसने विकसित किया है? तो राइट आंसर होगा इसरो। इसरो के द्वारा हाल ही में डेवलप किया गया प्रवाह सॉफ्टवेयर। तो जानते हैं इसके डिटेल पॉइंट्स की ओर। इसरो ने अपने विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र के माध्यम से एरोस्पेस वाहनों के लिए वायु गति की डिजाइन और विश्लेषण की सुविधा प्रदान करने के उद्देश्य से कंप्यूटेशनल फ्लूइड डायनामिक्स उपकरण प्रवाह सॉफ्टवेयर पेश किया है। साथ ही साथ प्रवाह, जिसका संक्षिप्त रूप एरोस्पेस वाहन एरोथर्मोडायनेमिक विश्लेषण के समानांतर रांस सॉल्वर है, जो कि लॉन्च वाहनों, पंख वाले और पंख रहित री एंट्री वाहनों सहित विभिन्न प्रकार के वाहनों पर बाहरी और आंतरिक प्रवाह दोनों का अनुकरण करने के लिए डिजाइन किया गया है। तो यहाँ पे इंटरेस्टिंग फैक्टर्स याद रखने होंगे कि प्रवाह को लॉन्च किया गया ऐसा सॉफ्टवेयर जिससे विक्रम साराभाई स्पेस सेंटर से अगर कोई स्पेस को लॉन्च किया जाएगा तो उसे वापस लाने के भी तकनीक को डेवलप की जा रही है। साथ ही साथ प्रवाह ने गगनयान कार्यक्रम में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है, जो H L V M three.
क्रू एस्केप सिस्टम और क्रू मॉड्यूल सिस्टम पर जैसे मानव रेटेड लॉन्च वाहनों के लिए वायु गति विश्लेषण की सुविधा भी प्रदान करता है। तो यहाँ पे इंटरेस्टिंग फैक्टर्स याद रखना होगा कि हाल ही में इसरो के द्वारा लॉन्च किया गया, इंट्रोड्यूस किया गया प्रभा सॉफ्टवेयर। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 600 छक्के लगाने की उपलब्धि हासिल करने वाले विश्व के पहले क्रिकेटर कौन बने हैं? तो राइट आंसर होगा रोहित शर्मा। रोहित शर्मा फर्स्ट क्रिकेटर बने हैं जिन्होंने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 600 छक्के लगाने की उपलब्धि को हासिल की। तो जानते हैं इसके डिटेल पॉइंट्स की ओर। भारतीय क्रिकेट टीम के कप्तान रोहित शर्मा ने संयुक्त राज्य अमेरिका और वेस्ट इंडीज क्रिकेट बोर्ड की संयुक्त मेजबानी में खेले गए नौवें आईसीसी टी ट्वेंटी विश्व कप के पहले मैच में आयरलैंड टीम के खिलाफ भारत की जीत के दौरान कई रिकॉर्ड तोड़े गए। तो ये इंटरेस्टिंग फैक्टर्स याद रखना होगा कि रोहित शर्मा ने हाल ही में अपना 600 छक्का को कंप्लीट कर कर एक रिकॉर्ड बनाया है। और साथ ही साथ ये भी फैक्टर्स याद रखने होंगे कि ये मैच इस बार की जो आईसीसी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप है कहाँ पे आयोजन की जा रही है, तो यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका और वेस्ट इंडीज में इसकी आयोजन की गई। रोहित शर्मा, जिन्हें उनकी छक्के मारने की क्षमता के कारण हिटमैन भी कहा जाता है, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में 600 छक्के लगाने वाले दुनिया के पहले क्रिकेटर बन गए हैं। भारत ने विश्व कप में अपने अभियान की शुरुआत आयरलैंड को 8 विकेट से हराकर की और यह मैच अमेरिका के न्यूयॉर्क के Nassau County International cricket stadium में खेला गया था। तो यहाँ पे इंटरेस्टिंग फैक्टर्स याद रखना होगा। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। हाल ही में आरबीआई द्वारा तय की गई रेपो दर क्या रखी गई है? तो राइट आंसर होगा 6.50%। The repo rate fixed by RBI is 6.50%। तो जानते हैं इसके डिटेल पॉइंट्स की ओर। भारतीय रिजर्व बैंक की अगुवाई वाली मौद्रिक नीति समिति ने नीतिगत दर यानी रेपो रेट में कोई बदलाव नहीं किया, यानी ब्याज दरों को यथावत रखा गया है। इसकी घोषणा आरबीआई गवर्नर शक्तिकांत ने की। आरबीआई एमपीसी ने चार रेशियो दो के बहुमत से रेपो रेट को साढ़े छह परसेंट पर अपरिवर्तित रखने का निर्णय लिया और दर निर्धारण पैनल ने सहजता वापस लेने के रुख का बनाए रखने का भी निर्णय लिया। तो यहाँ पे इंटरेस्टिंग फैक्टर्स याद रखना होगा कि हाल ही में आरबीआई के द्वारा मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी ने रेपो रेट को कोई चेंज नहीं किया है, उसको साढ़े छह परसेंट पर बनाए रखा है। तो यहाँ पे की रेट्स कुछ याद रखनी होगी। रेपो रेट जो अभी हाल ही में हमारा 2024 के लिए साढ़े छह परसेंट बनाया गया। स्टैंडिंग डिपॉजिट फैसिलिटी जिसे हम लोग एसडीएफ कहते हैं, इसकी रेट कितनी है? 6.25%। मार्जिनल स्टैंडिंग फैसिलिटी रेट इसकी है 6.75%, bank rate 6.75%, permanent reserve repo rate 3.35%, CRR 4.50% है, जबकि एसएलआर 18% पर बना हुआ है। तो ये सारे इंटरेस्टिंग फैक्टर्स याद रखने होंगे। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर।
हाल ही में किस राज्य के पक्षी अभयारण्य नागी और नकटी को रामसर सूची में शामिल किया गया? तो राइट आंसर होगा बिहार। बिहार का पक्षी अभयारण्य नागी नकटी को रामसर सूची में शामिल किया गया। तो जानते हैं इसके डिटेल पॉइंट्स की ओर। भारत सरकार ने बिहार के जमुई जिले के झाझा वन क्षेत्र में दो पक्षी अभयारण्य नागी और नकटी को रामसर साइट सूची में जोड़ा है, जिससे उनकी संख्या बेरासी हो गई। दोनों मानव निर्मित जलाशय हैं जिनमें रामसर साइटों में जोड़ा गया था। प्रतिवर्ष 5 जून को मनाए जाने वाले विश्व पर्यावरण दिवस के अवसर पर नकाटी पक्षी अभयारण्य को मुख्य रूप से नकाटी बांध के निर्माण के माध्यम से सिंचाई के लिए विकसित किया गया था और इस बांध के निर्माण के बाद से ही आर्द्र भूमि और इसके आसपास के क्षेत्र ने पक्षियों, स्तनधारियों, मछलियों, जलीय पौधों, सरीसृपों और उभयचरों की डेढ़ सौ से अधिक प्रजातियों का आवास प्रदान किया गया। तो ये सारे इंटरेस्टिंग फैक्टर्स याद रखने होंगे कि हाल ही में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा दो बर्ड सेंचुरीज को ऐड किया गया रामसर साइट्स में। वो कौन-कौन है? तो नागी और नकटी, जो हमारे बिहार के जमुई डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है, ये एक बर्ड सेंचुरीज है। इसी के साथ हमारे इंडिया में टोटल रामसर साइट्स 82 हो चुके हैं। तो चलते हैं इसके और भी डिटेल पॉइंट्स की ओर। इनमें लुप्त प्राय एलिफस मैक्सिमस इंडिकस और कमजोर देसी कैटफिश सहित विश्व स्तर पर खतरे में पड़ी प्रजातियां शामिल है। वर्तमान में ऐसी साइटों की सबसे अधिक संख्या यूके में है, जिसमें 175 रामसर साइट है, जबकि उसके बाद मैक्सिको में 144 का स्थान बनाई हुई है। पिछले 10 वर्षों में सूची में भारतीय साइटों की संख्या 26 से बढ़कर बेरासी हो गई है, जिनमें से 40 पिछले 3 वर्षों में जोड़ी गई। ये इंटरेस्टिंग फैक्टर्स याद रखना होगा कि हमारे भारत का रामसर साइट टोटल 82 हो चुका है। सबसे ज्यादा यूनाइटेड किंगडम के पास है, जिसमें 175, उसके बाद मैक्सिको का 144। 2 फरवरी 2024 को विश्व वेटलैंड दिवस 2024 पर भारत ने 5 वेटलैंड्स को रामसर साइट्स के रूप में नामित किया है, जिससे संख्या मौजूदा 75 से बढ़कर 80 हो गई है। तो ये सारे इंटरेस्टिंग फैक्टर्स याद रखने होंगे। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 6 की ओर। हाल ही में विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस 2024 कब मनाया गया? तो राइट आंसर होगा 7 जून। 7 जून को हम लोग हर वर्ष वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे 2024 के रूप में सेलिब्रेट करते हैं और हर वर्ष इसे 7 जून को सेलिब्रेट किया जाता है। तो जानते हैं इसके डिटेल पॉइंट्स की ओर। विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस एक वार्षिक उत्सव है जो 7 जून को मनाया जाता है। विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस 2024 का विषय यानी कि इस वर्ष की थीम क्या रखी गई? खाद्य सुरक्षा अप्रत्याशित के लिए तैयारी करें हैं। साथ ही साथ इंग्लिश में भी आपको थीम्स को याद रखना होगा वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे 2024 के लिए।
Food safety prepare for the unexpected. विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस का विचार शुरुआत में 2016 में संयुक्त राष्ट्र द्वारा प्रस्तावित किया गया था, जबकि संयुक्त राष्ट्र ने अपनी दो एजेंसियां खाद्य और कृषि संगठन और विश्व स्वास्थ्य संगठन को भेजने का समर्थन और प्रचार करने का काम भी सौंपा था। ये सारे इंटरेस्टिंग फैक्टर्स याद रखने होंगे कि वर्ल्ड फूड सेफ्टी सबसे पहले 2016 में यूनाइटेड नेशंस के द्वारा इसे अप्रूवल दिया गया और इसी साल से हम लोग हर वर्ष वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे 7 जून को सेलिब्रेट करने लगे। और इस वर्ष 2024 की वर्ल्ड फूड सेफ्टी डे की थीम रखी गई food safety prepare for the unexpected. तो जानते हैं इसके और भी डिटेल पॉइंट्स की ओर। अगले वर्ष जुलाई में खाद्य और कृषि संगठन के 40वें सत्र में इस विचार का समर्थन किया गया, जबकि 2018 में 7 जून को विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस मनाने का निर्णय लिया गया। खाद्य सुरक्षा के महत्व को पहचानने के लिए विश्व स्वास्थ्य सभा ने 3 अगस्त 2020 को प्रस्ताव डब्ल्यू एच ए तिहत्तर दशमलव पाँच पारित किया गया था। तो ये सारे इंटरेस्टिंग फैक्टर्स याद रखने होंगे। तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर। हाल ही में दुनिया की दूसरी सबसे मूल्यवान कंपनी का खिताब किसने हासिल किया? तो राइट आंसर होगा एनवीडिया। एनवीडिया कंपनी ने हाल ही में दुनिया की दूसरी सबसे मूल्यवान कंपनी का खिताब जीतकर इतिहास रच दिया। तो जानते हैं इसके डिटेल पॉइंट्स की ओर। अमेरिका सेमीकंडक्टर निर्माता एनवीडिया कॉर्प आईफोन निर्माता एप्पल को पछाड़कर दुनिया की दूसरी सबसे मूल्यवान कंपनी बन गई है। तो यहाँ पे इंटरेस्टिंग फैक्टर्स याद रखना होगा कि एनवीडिया किस कंपनी को पीछे कर कर सेकंड सबसे मूल्यवान कंपनी बन चुकी है। तो राइट आंसर होगा एप्पल। एप्पल को पीछे कर कर एनवीडिया दुनिया का दूसरा सबसे मूल्यवान कंपनी बन चुका है। 5 जून को कंपनी का मार्केट कैप बढ़कर तीन दशमलव जीरो छह ट्रिलियन डॉलर से अधिक हो गया। साथ ही साथ वाशिंगटन स्थित माइक्रोसॉफ्ट तीन दशमलव एक चार ट्रिलियन डॉलर के बाजार मूल्य के साथ दुनिया की सबसे मूल्यवान कंपनी बनी रही, क्योंकि इसके शेयरों में डेढ़ प्रतिशत की वृद्धि हुई। कंपनी के मार्केट कैप में उछाल के बाद एनवीडिया कॉर्प के शेयरों में 5 जून का उछाल देखा गया। तो यहाँ पे इंटरेस्टिंग फैक्टर्स याद रखकर चलना होगा। तो चलते हैं Daily current affairs सीरीज का क्वेश्चन नंबर 8 की ओर। हाल ही में भारत की पहली खगोल पर्यटन पहल नक्षत्र सभा कहाँ आयोजित की गई है? तो राइट आंसर होगा उत्तराखंड। उत्तराखंड में हाल ही में इंडिया का पहला एस्ट्रो टूरिज्म इनिशिएटिव को शुरू किया गया। उस इनिशिएटिव का नाम रखा गया नक्षत्र सभा। तो जानते हैं इसके डिटेल पॉइंट्स की ओर। उत्तराखंड सरकार ने 1 और 2 जून 2024 को पहाड़ियों की रानी मसूरी में भारत का पहला खगोल पर्यटन कार्यक्रम नक्षत्र सभा का आयोजन किया। उद्घाटन कार्यक्रम जॉर्ज एवरेस्ट पीक पर आयोजित किया गया था, जो दून घाटी और के शानदार दृश्यों के लिए प्रसिद्ध है। हिमालय की बर्फ से ढकी पर्वत श्रृंखलाएं, ये सारी चीज देखने में काफी अट्रैक्टिव लगती है, इसलिए उत्तराखंड सरकार के द्वारा नक्षत्र सभा का आयोजन किया गया। कार्यक्रम के दौरान पर्यटकों को विशेष उपकरणों के माध्यम से तारों को देखने, एच अल्फा फिल्टर का उपयोग करके सौर अवलोकन और विशेषज्ञों से एस्ट्रोफोटोग्राफी से परिचित भी कराया जाएगा। उत्तराखंड सरकार की खगोल पर्यटन पहल का उद्देश्य खगोल विज्ञान के प्रति उत्साही साहसी लोगों और यात्रियों को राज्य के प्राकृतिक वैभव का आनंद लेते हुए ब्रह्मांड के आश्चर्यों को देखने के लिए आकर्षित करना है। तो ये इंटरेस्टिंग फैक्ट याद रखना होगा कि उत्तराखंड गवर्नमेंट के द्वारा उनको खगोलीय पर्यटन पहल के उद्देश्य और खगोल विज्ञान के प्रति उत्साही सभी नागरिकों को बढ़ावा देने के लिए और यात्रियों को राज्य के प्रति प्राकृतिक वैभव का आनंद लेते हुए ब्रह्मांड के आश्चर्य को देखने के लिए भी आकर्षित किया जाता है। तो इसी के साथ ये फैक्टर्स याद रखने होंगे कि उत्तराखंड गवर्नमेंट के द्वारा हाल ही में ऑर्गेनाइज किया गया इंडिया का पहला एस्ट्रो टूरिज्म इवेंट नक्षत्र सभा कहाँ पे? तो उत्तराखंड के मसूरी में। तो चलते हैं अपने रिवीजन बैच की ओर। 8 जून 2024 के सारे Current Affairs को रिवीजन मोड में कवर करेंगे। क्वेश्चन नंबर वन, हाल ही में गुडलेप्पा हॉली केरी पुरस्कार 2024 के लिए सिद्धालिंगा पटन सेट्टी को चुना गया। क्वेश्चन नंबर टू, अदानी ग्रुप ने किस बैंक के सहयोग से पहली बार क्रेडिट कार्ड लॉन्च किया है? तो आईसीआईसीआई बैंक के साथ। क्वेश्चन नंबर थ्री, हरियाणा स्वच्छ वायु परियोजना किसके सहयोग से शुरू की जाएगी? तो वर्ल्ड बैंक के साथ। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर, हाल ही में New York Indian film festival 2024 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार सान्या मल्होत्रा को मिला है। क्वेश्चन नंबर फाइव, हाल ही में 18वीं लोकसभा चुनाव में कितने मतदाताओं की भागीदारी ने विश्व रिकॉर्ड बनाया? तो चौसठ दशमलव दो करोड़ लोगों ने। क्वेश्चन नंबर सिक्स, हाल ही में विश्व पर्यावरण दिवस 2024 5 जून को मनाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर, हाल ही में क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2025 में शीर्ष स्थान मैसाचुसेट्स यूनिवर्सिटी को मिला है। क्वेश्चन नंबर एट, हाल ही में मैंग्रोव के वैश्विक मूल्यांकन के तहत पहली बार रेड लिस्ट किसने जारी की गई? आयुषियन के द्वारा। तो चलते हैं अपने क्वेश्चन ऑफ द डे की ओर। तो आज का हमारा क्वेश्चन क्या है? PVC is a polymer of, PVC किसका बहुलक है? Option A propane, option B vinyl chloride, option C styrene या ऑप्शन डी कार्बोनेट। तो आपको आंसर कमेंट बॉक्स में देना होगा। तो यहाँ तक वीडियो को देखने के लिए thank you so much guys. Video को ज़्यादा से ज़्यादा हो सके तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें ताकि और भी कंटेंट आपके पास पहुंच जाए। जय हिंद, जय भारत दोस्तों।